हैलो दोस्तों, वेलकम टो स्टेनो स्टडी, इस वीडियो के माध्यम से कठिन सब्दों की आउलाइन बनाना सीखेंगे, बिल्कुल नियम से, बस आपके लिए काम है वीडियो को सेर जरूर करें, आएए आपको इन सब्दों की बेहतरीन आउलाइन बनाना सीखाते हैं, पहला नेक्स्ट है जनांग की, यह होता है जन और यह न और यहाँ पर की और या, जनांग की ठीक है, जो यहाँ पर दो का हैं तो इस का को छोटा कर देंगे, इसमें एक का और एड हो जाएगा, आई होप आपको समझ में आया होगा, नेक्स्ट वर्ड है, सम्रध्यता, ध्यान से देखना सम्रद धता ऐसे बनाना है क्रांतिक क्रांतिक ता को छोटा कर देना है next word पर आते हैं प्रति वेदित देखेगा यह होता है प्रति वेदित next है संक्रमण संक्रमन छोटा सर्कल का मा और ना यह जो यहाँ पर रा है जब भी हम दाएं से बाएं सर्कल बनाते हैं तो यहाँ पर यह रा जुड़ जाता है ठीक है एड हो जाता है परिवेच्छन द्यान से देखना परिवेच्छन जब भी परी यह प्रति आता है तो लाइन काट कर लिखते हैं अगले सब्द पर आते हैं ससक्ति करण देखे यह होता है ससक्ति ठीक है यहाँ पर ताका लोग करेंगे और करण जोड़ देंगे ससक्ति करण नेक्स्ट है वैस्वीक देखे लाइन पर बनाएंगे वैस्वीक यहाँ इसको छोटा नहीं करेंगे ठीक है क्योंकि देखो अगर आपने लाइन काट कर इसको बनाया तो यह विश्व होता है ठीक है तो यह चीज़े याद रखना है अगला है आनू रे खित देखेगा द्यान से यह आनू यह रे यह खित नेक्स्ट है वेद्यता लाइन पल लिखना है कैसे बनायेंगे देखना द्यान से वेध्यता ठीक है ऐसे बनाना है प्रसंस करण देके प्रसंस ठीक है थोड़ा सा आगे तो के निकालना है और करण जोड़ने ना है प्रसनंस करण। अगले सब्द पर आईएगा सवभाग्य। लाइन पर लिखना हे सवभाग्य। ठीके सवभाग्य। पारी तंत्र ध्यान से देखिएगा पारी तंत्र कैसे लिखेंगे देखें जब भी पारी आएगा या परी आएगा तो लाइन काट कर लिखना है तो यह हुआ पारी और यह हुआ तंत्र ठीके लॉंग करना है नेक्स्ट वर्ड देखेंगे बहुत ही ध्यान से आपको समझना है देखो word है आप निवेसिक ठीक है देखो कैसे बनाएंगे यहाँ पर हम ऐसे बनाएंगे यह हुआ आप ठीक है और यहाँ पर जोड़ेंगे निवेसिक समझ में आया न दोस्तों देखो यह क्या हुआ आप यह आप हुआ न और यहाँ जोड़ दिया निवेसिक ठीक है तो यह हो जाएगा आप निवेसिक यही आउटलाइन आप प्रयोग करना आगे देखेंगे वालिज्जी करण देखो ऐसे बनाएंगे यह वा यह ना हुआ ठीक है इतना समझ में आए ना आपको और जा और करण जोड़ देंगे वालिज्जी करण ठीक है वालिज्जी करण तो होता नहीं वालिज्जी करण होता है ठीक है अगला है उत्क्रमित देखना ध्यान से उत्क्रमित रूपान तरित ठीक है ऐसे बनाएंगे साम में वादी यह हुआ साम में जोड़ देंगे वादी प्रमूदित देखो प्रमूदित प्रमूचित ठीक है यह भी सब्दा आता है तो प्रमूचित ऐसे बनाएंगे इसके बाद अगला सब्द है समा विस्ट यह सम और यह विस्ट ठीक है अस्ट के लिए चाप का प्रयोग करेंगे क्लियर इसके बाद अगला सब्द है क्रियान वयन ध्यान से देखिए समझ में आया ना कैसे बनाया देखो क्रियान वयन ठीक है ऐसे बनाया है और दूसरी तरह आप बनाओगे दोस्तों तो बहुत बड़ी आउटलाइन बनती है ये बेस्ट आउटलाइन है याद रखिए अगला स्रब्द है कुटुम्ब द्यान से देखना कुटुम्ब कैसे बनाएंगे काफी कन्फूजन र बनाना अगर आप का को छोटा कर दोगे टाटो एड हो जाएगा लेकिन हम इस सब्दों को पढ़ नहीं पाते हैं तो कुटुम्ब की आउटलाइन ऐसे ही बनाएंगे नेक्स्ट है निह तार्थ निह तार्थ विघटन विघटन ठीक है यहाँ पर जो घा है इसी में हम टाक यह आउ हुआ ठीक है और इसी को लॉंग कर देंगे और ता जोड़ देंगे ठीक है आउत तरीद समझ में आया ना कैसे बनाया यह आ है यह वा है और दोस्तों हमने इसको छोटा किया तो यहाँ पर ता जोड़ गया फिर इसको बढ़ा कर दिया क्योंकि हमें रा बनाना है ठीक है तो हमने यहां तक बना दिया इसके बाद यहां पर ता का अकड़ बना दिया ठीक है आउत तरीद ऐसे बनाएगा अगला शब्द है प्रत्ययोजन कैसे बनाएंगे देखो प्रत्ययोजन ठीक है यहां पर लिखा प्रत्ययोजित तो आप इसको ऐसे बना लेना प्रत तो यह हुआ प्राग और यह संस थोड़ा से डैस निकालना है बस यही पर जोड़ देना है करण प्रसंस करण अगले सब्द पर आते हैं शव भाग्य यह शव भाग्य पारी तंत्र तो पारी यह हुआ और तंत जोड़ देना है सायद ये दोनों सब्द रिपीट हुए हैं और आप देख सकते हो जैसे प्रजा तंत लिखते है न तो प्रजा तंत के लिए क्या होगा देखो ये प्रजा हुआ और ये तंत ठीके और भी सब्द है लोक तंत्र एके जैसे सब्द है इनमें तंत जुड़ा है तो ऐसे इनको बनाईएगा ठीके ये हुआ पारी तंत ये क्या हुआ आपका प्रजा तंत ये लोक तंत और ये राज तंत ठीके सब में जो इता है ये लॉंग रहेगा अगला शब्द है अलपार्द इसको बनाना है देखे ऐसे आपको बनाना है ये अलप हुआ और यहाँ द बना देना है ठीके लॉंग द बना दीजेगा तो ये आउटलाइन बनेगी अलपार्द की ठीके अगला सब्द है अपरदन अपरदन लिखना है अपरदन नेक्स्ट है अच्छा दन अच्छा दन ठीके अच्छा दन की आउटलाइन है अगला सब्द है आवक्रमन कैसे लिखेंगे ये आव और यहाँ जोड़ना है क्रमन ठीके आवक्रमन अब देखो अगर आप नहीं पढ़ पा रहे तो ऐसे बना लिजेगा ये आव हुआ ये क्रमन ऐसे बना लेना उपरांत कैसे लिखेंगे उपरांत ठीक है ऐसे बनाना नेक्स्ट वर्ड है प्रतिस्थापित तो प्रति है लाइन काट कर लिखेंगे और ये था अलग जब इस्थापिता है तो आप ऐसे बनाना इस्थापित लेकिन यहाँ पर ऐसे बनाएंगे नेक्स्ट वर्ड है हस्तान तरण तो देखो ऐसे आपको बनाना है हस्तान त और देखो यहाँ पर नागागड़ा हस्तान तरण महा महीम महा यह महीम ठीक है यह आउडलाइन बनेगी यह मा है यहा है यह मा है यह हा है और लास्ट में भी मा है तो यह महा महिम की आउडलाइन है प्रयोजन प्रयोजन आश्वाशन देखो आश्वाशन बड़ा हम कर देंगे अगर ना के आकड़े को तो सन होता है ठीक है आगे देखेंगे शन्साधन लिखना है सन्साधन नेक्स्ट वर्ड है जन गरना जन हुआ और यहीं आपको जोड़ना है गरना तो द्यान से देखना गरना अगला सब्द है नगरी करण यह होता है नगर यहीं जोड़ना है करन करन नगरी करण सन्साधन रेखा तो दोस्तों यह होता है सन्साधन यहीं जोड़ना है आपको रेखा ठीक है तो कैसे बनाएंगे तो यहां रेखा आप जोड़ देजे रेखा ठीक है कैसे बनाया ये श्वन ये रे खा अधिनियम अधिनियम अगला शब्द है अधिनियमित बनाना ऐसे ही है लेकिन यहां पर हम ताके आकड़े का प्रयोग करेंगे अधिनियमित लिखना तो देखेगा अधिनियम मित ठीके अधिनियमित अधिनियम गल राज देखो ये गन ये राज परिशद शंग सूची देखे शंग और ये सूची इसके बाद नेक्स्ट वर्ड है रियासद ठीके कुछ और सब्द है इनको भी देख लीजिए दोस्तों हम चाहते हैं कि आपको कितने सब्दों की आउटलाइन बता दें लेकिन आप लोग हो कि वीडियो सेर नहीं करते लाइक भी नहीं करते हो ठीके तो प्लीज आपसे रिक्वेस्ट है कि वीडियो को लाइक और सेर जरूर किया करिए आए इनकी आउर्लाइन देख लेते हैं सम प्रभुता लिखना है तो सम प्रभुता ठीके यहाँ पर ता कि आकड़े का प्रयोग मत करना क्योंकि फिर आप पर नहीं पाओगे कि इसमी मात्रा है कि नहीं ठीके नेक्स्ट है वाडिज वा निज प्रसारन देखो प्रसारन ऐसे बनाएंगे अगला शब्द है अनुछेद देखो अनु होता है और यह छेद अनुछेद आपूर्ती आपूर्ती अंगी क्रत अंगी यह क्रत यहाँ पॉइंट रख देना है अंगी करण होता तो ऐसे आप लिखते हैं अंगी करण ठीके दोस्तों इस वीडियो में इतने ही वर्ड थे आई होप आपको सभी वर्ड की आउटलाइन समझ में आ गई होगी तो वीडियो को लाइक और शेयर जरूर करें ठीके दोस्तों आपसे रिक्वेस्ट है शेयर जरूर करें अपने दोस्तों तक वीडियो पहुचाएए फिर से आपसे मुलाकात होगी नेक्स्ट वीडियो में जय हिंद जय भारत